नमस्कार दोस्तों, आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। स्वागत है आपका अपने YouTube channel exam affairs में। आज मैं आपके लिए पॉलिटी का सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक संसद लेकर आया हूँ। आज हम भारतीय संसद यानी indian parliament के बारे में डिटेल में अध्ययन करेंगे। फ्रेंड्स, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। लास्ट में मैंने प्रीवियस ईयर के कुछ क्वेश्चन आंसर टेस्ट भी इंक्लूड किए हैं जो पिछले वर्ष की परीक्षाओं में बार बार पूछे गए हैं। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, संसद भारत में सरकार की संसदीय प्रणाली ब्रिटेन के संविधान से ली गई है। क्वेश्चन आपसे पूछे कि भारत में संसदीय प्रणाली किस देश के संविधान से ली गई है, तो ब्रिटेन के संविधान से। पहला क्वेश्चन तो यही इंपॉर्टेंट हो जाता है। ठीक है, अब संविधान, भारतीय संविधान के भाग पाँच में आर्टिकल 79 से लेकर 122 तक संसद के बारे में बताया गया है। ठीक है, भाग पाँच में, भाग याद रखिएगा, आर्टिकल 79 से लेकर 122 तक संसद के संगठन, संरचना, अवधि, अधिकारों और शक्तियों के, के बारे में बताया गया है। ठीक है फ्रेंड्स, हमारा देश जब आज़ाद हुआ, संविधान बनकर तैयार हुआ, तो पहला आम चुनाव जो है उन्नीस सौ इक्यावन और बावन में हुए। ठीक है, इक्यावन बावन में पहला आम चुनाव हुआ, जिसके तहत पहली निर्वाचित संसद, पहली निर्वाचित संसद अप्रैल उन्नीस सौ बावन में अस्तित्व में आई थी। ठीक है, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखिएगा। पहली बार निर्वाचित संसद उन्नीस सौ बावन में अस्तित्व में आई थी। अब आ जाता है कि संसद के अंग कौन-कौन से हैं। ठीक है, तो भारतीय संविधान के अनुच्छेद 79 में संसद के तीन अंगों के बारे में बताया गया। कौन-कौन से? संसद के राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा, ये तीन अंग होंगे। हालांकि राष्ट्रपति संसद के किसी भी सदन का सदस्य नहीं होता है और न ही संसद में बैठता है, लेकिन राष्ट्रपति संसद का अभिन्न अंग है। ऐसा इसलिए है कि संसद के दोनों सदनों द्वारा पारित कोई भी विधेयक तब तक अधिनियम नहीं बनता जब तक राष्ट्रपति उस पर अपनी स्वीकृति न दे दे। इसलिए राष्ट्रपति को संसद का अभिन्न अंग माना जाता है। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। लोकसभा, लोकसभा के बारे में देखते हैं। भारतीय संविधान के अनुच्छेद इक्यासी में लोकसभा के बारे में प्रावधान दिए गए हैं। ठीक है, आर्टिकल महत्वपूर्ण है, आर्टिकल ध्यान दीजिएगा। आर्टिकल 81 में लोकसभा के बारे में बताया गया है। यह निचला सदन, प्रथम सदन या लोकप्रिय सदन, ठीक है, समग्र रूप से भारत के लोगों का प्रतिनिधित्व करता है। इसका क्या मतलब हुआ कि लोकसभा के जो सदस्य होते हैं वो भारत के लोगों के द्वारा चुनकर आते हैं। ठीक है, लोकसभा को लोकप्रिय सदन भी कहा जाता है। इस फैक्ट को आप ध्यान रखिएगा, लोकसभा को लोकप्रिय सदन कहा जाता है।
लोकसभा में अधिकतम सीटों की संख्या पाँच सौ बावन होती है, ठीक है। सीटों की संख्या अगर आपसे पूछे लोकसभा में अधिकतम सीटें कितनी होनी चाहिए, पाँच सौ बावन, ठीक है। एक इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको यह भी बता देते हैं दोस्तों, अभी जो लोकसभा की सीटों का बंटवारा है वो 1971 में जो जनगणना हुई थी उसके हिसाब से बांटा गया, ठीक है। लोकसभा में सीटें जो हैं राज्य या केंद्र शासित प्रदेशों में आबादी के हिसाब से बांटी गई हैं, ठीक है। तो ये 1971 में जो जनगणना हुई थी उसके आबादी के हिसाब से बांटी गई हैं। ये कब तक रहेंगी? 2026 तक, ठीक है। तो पाँच सौ बावन में से 530 सीटें जो हैं वो राज्यों से संबंधित हैं, राज्यों की सीटें हैं, और 20 सीटें जो हैं वो यूटी से हैं, यूनियन टेरिटरी केंद्र शासित प्रदेशों से, ठीक है। दो सीटें इसमें एंग्लो इंडियंस की थी जिनको अब खत्म कर दिया गया है, ठीक। आगे बढ़ते हैं। चूँकि लोकसभा का चुनाव प्रत्यक्ष रूप से किया जाता है, प्रत्यक्ष रूप मतलब आम जनता इसमें वोट करती है, इसलिए इसे निम्न सदन या हाउस ऑफ पीपल्स के नाम से भी जाना जाता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट है, इसको आप ध्यान रखिएगा। निम्न सदन और हाउस ऑफ पीपल किसको कहा जाता है? लोकसभा को, ठीक। लोकसभा में सदस्यों का कार्यकाल जो होता है पाँच वर्षों का होता है। लोकसभा का भी आमतौर पर कार्यकाल पाँच वर्ष का होता है, हालांकि इसको राष्ट्रपति अगर चाहे तो पाँच वर्ष से पहले भी भंग कर सकता है। आगे देखते हैं, लोकसभा को हर पाँच साल में भंग किया जा सकता है, इसलिए इसे अस्थायी सदन कहते हैं। हर पाँच साल बाद इलेक्शंस होते हैं, हर पाँच साल बाद लोकसभा को भंग किया जा सकता है, इसलिए इसे अस्थायी सदन भी कहते हैं, ठीक है। बात आती है अध्यक्षता। लोकसभा में जो है लोकसभा की अध्यक्षता कौन करता है? तो लोकसभा की अध्यक्षता लोकसभा के अध्यक्ष द्वारा की जाती है, जो लोकसभा के सदस्यों में से ही चुनकर आते हैं। लोकसभा का प्रथम अध्यक्ष कौन हुआ? इंपॉर्टेंट है, जीवी मावलंकर साहब थे लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष। वर्तमान में कौन अध्यक्ष है? ओम बिरला। ये तो लोकसभा के बारे में हो गया। आगे देखते हैं राज्यसभा के बारे में। राज्यसभा को किस अनुच्छेद में बताया गया है? तो अनुच्छेद 80 में, ठीक है। संसद को 79 में, राज्यसभा को 80 में और लोकसभा को 81 में। ये तीन आर्टिकल आप सीरियल से याद रखिएगा। राज्यसभा को उच्च सदन भी कहा जाता है, ठीक है। यह भारतीय संघ के राज्यों केंद्र शासित प्रदेशों का प्रतिनिधित्व करता है राज्यसभा। राज्यसभा में दोस्तों मैक्सिमम सीटें जो हैं ढाई सौ होती हैं, ठीक है। 250 अधिकतम सीटों की संख्या हो सकती है, जिसमें से 238 सीटें तो जो होती हैं राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को मिलाकर आती हैं। 12 ऐसी सीटें होती हैं जिन्हें राष्ट्रपति मनोनीत कर सकता है, ठीक। आगे बढ़ते हैं। चूंकि राज्यसभा का चुनाव अप्रत्यक्ष रूप से किया जाता है, इसलिए राज्यसभा को हाउस ऑफ लॉर्ड्स के नाम से भी जाना जाता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट है, इसको ध्यान रखिएगा।
राज्यसभा को उच्च सदन या फिर हाउस ऑफ लॉर्ड्स के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है? छः वर्षों का होता है, ठीक है। हर दो वर्षों में राज्यसभा में एक तिहाई सदस्यों का चुनाव होता है। राज्यसभा के एक तिहाई सदस्य हर दो वर्षों में चुने जाते हैं, ठीक है। इसलिए राज्यसभा का जो कार्यकाल है वो छः वर्ष का होता है। राज्यसभा को कभी भंग नहीं किया जा सकता, ठीक है। इसका कार्यकाल जो होता है अनंत काल का होता है। राज्यसभा को कभी भंग नहीं किया जा सकता। क्वेश्चन आपसे परीक्षा में पूछ सकता है कि किस सदन को कभी भंग नहीं किया जा सकता, तो उच्च सदन राज्यसभा को, ठीक है। इसलिए इसे स्थायी सदन भी कहते हैं, ठीक है, याद रखिएगा इस फैक्ट को। अब बात आती है कि राज्यसभा की जो अध्यक्षता होता है वो कौन कर सकता है, तो भारत का जो उपराष्ट्रपति होता है वो राज्यसभा का सभापति होता है, ठीक है। इंपॉर्टेंट नोट यहाँ पे एक ध्यान रखिएगा कि उपराष्ट्रपति राज्यसभा का सदस्य नहीं होता है। आपसे क्वेश्चन परीक्षा में पूछ सकता है कि किस सदन की अध्यक्षता इसके सदस्य द्वारा नहीं की जाती है, तो याद रखिएगा राज्यसभा, ठीक। पहले राज्यसभा के सभापति कौन थे? राज्यसभा के पहले सभापति, तो पहला जो उपराष्ट्रपति होगा वही तो होगा। तो पहला उपराष्ट्रपति कौन था? डॉक्टर एस राधाकृष्णन, ठीक। वर्तमान में सभापति कौन है? जगदीप धनखड़। अब आते हैं दोस्तों कि संसद में कितने सत्र होते हैं, तो सामान्यतः प्रतिवर्ष संसद में तीन सत्र या अधिवेशन होते हैं, ठीक है। बजट सत्र, मानसून सत्र और शीतकालीन सत्र। बजट सत्र जो है, बजट हमारा लगभग फरवरी में आ जाता है, एक फरवरी को, तो फरवरी से लेकर मई तक बजट सत्र रहता है और जुलाई से लेकर अगस्त तक मानसून सत्र रहता है और शीतकालीन सत्र जो होता है अधिवेशन, वो नवंबर और दिसंबर में होता है, ठीक। इंपॉर्टेंट फैक्ट दोस्तों देखिएगा कि कोई भी संसद में धन विधेयक अगर आता है तो वो हमेशा लोकसभा में ही रखा जाता है। अगर संसद में धन विधेयक आता है तो वो लोकसभा में रखा जाता है। राज्यसभा धन विधेयक को अधिकतम चौदह दिन तक होल्ड करके रख सकती है, ठीक है। एक पॉइंट और भी याद रखिएगा कि अगर किसी भी बिल पर लोकसभा और राज्यसभा एकमत नहीं होते हैं तो ऐसी कंडीशन में आर्टिकल 108 इंपॉर्टेंट याद रखिएगा, आर्टिकल 108 के तहत राष्ट्रपति दोनों सदनों की संयुक्त बैठक बुला सकता है, ठीक है। राष्ट्रपति दोनों सदनों की संयुक्त बैठक बुला सकता है, ठीक है। लेकिन इस बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? लोकसभा स्पीकर करेंगे, राष्ट्रपति नहीं, राष्ट्रपति बस बुला सकता है, ठीक है।
अब दोस्तों संसद से रिलेटेड हमने कुछ क्वेश्चन आंसर इंक्लूड किए थे, आइए उनको देखते हैं। निम्न में से कौन भारत की संसद का अंग नहीं है? तो भारत की संसद का अंग कौन कौन है? राष्ट्रपति है, राज्यसभा है, लोकसभा है। लोकसभा अध्यक्ष संसद का अंग नहीं होता है, ठीक है, तो ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्न में से कौन सा सुमेलित नहीं है? संसद केंद्र सरकार का विधायी अंग है, बिल्कुल है। लोकसभा को निचला सदन कहते हैं, सही है। राज्यसभा उच्च सदन, ये भी सही है। हाउस ऑफ कॉमन्स ऊपरी सदन, ये क्वेश्चन गलत है, ठीक है। हाउस ऑफ कॉमन्स किसको कहते हैं? निम्न सदन को, ठीक है, तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, राज्यसभा में कितने सदस्य राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों से चुनकर आते हैं? तो राज्यसभा में अधिकतम सीटें ढाई सौ होती हैं, जिसमें से बारह को तो राष्ट्रपति मनोनीत करता है और दो सौ अड़तीस सदस्य ऐसे होते हैं जो राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों से चुनकर आते हैं। चौथा प्रश्न देखते हैं, संसद के दोनों सदनों की संयुक्त अधिवेशन का सभापतित्व कौन करता है? हमने आपको बताया लोकसभा का जो अध्यक्ष होगा वही संसद के संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता करता है, ठीक। क्वेश्चन को ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, पांचवा क्वेश्चन, संसद सदस्यों को देय वेतन और भत्तों का निर्णय किसके द्वारा किया जाता है? जो सांसद होते हैं, हमारे संसद के सदस्य होते हैं, उनके वेतन और भत्तों का निर्णय किसके द्वारा किया जाता है? तो संसद के द्वारा, ठीक है, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, संसदीय प्रणाली वाली सरकार को अन्य किस नाम से जाना जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। संसदीय प्रणाली वाली सरकार को उत्तरदायी सरकार के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, संसदीय कार्यविधि शून्यकाल किसकी देन है? तो सबसे पहले जान लेते हैं शून्यकाल होता क्या है। शून्यकाल को दोस्तों इसे जी, जीरो आवर भी कहा जाता है। संसद में प्रश्नकाल के बाद 12 बजे से लेकर 1 बजे तक जो एक घंटे का बीच में टाइम दिया जाता है उसको शून्यकाल कहते हैं, प्रश्नकाल के बाद, ठीक है। तो ये किसकी देन है? हमारे भारत की देन है, ठीक है, भारतवर्ष की देन है। आठवां प्रश्न देखते हैं, किस गैर संसद सदस्य को संसद को संबोधित करने का अधिकार होता है? ठीक है, तो दोस्तों भारत का महान्यायवादी जो होता है वो संसद का सदस्य होता नहीं है, लेकिन वो संसद को संबोधित कर सकता है। जब महान्यायवादी को हम पढ़ाएंगे तो बताएंगे, ठीक है, अभी ध्यान रखिए, ठीक। आगे आते हैं, भारत में संसद की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता कौन कर सकता है? लोकसभा अध्यक्ष करते हैं, ठीक। आगे बढ़ते हैं, दसवां क्वेश्चन है, संसद को भंग करने का अधिकार किसके पास है या कौन सक्षम है? तो संसद को कौन भंग कर सकता है? राष्ट्रपति चाहे तो संसद को भंग कर सकता है। संसद में कितने सदन होते हैं? संसद में दो सदन होते हैं, लोकसभा और राज्यसभा। संसद का स्थायी सदन कौन होता है? किसको भंग नहीं किया जा सकता है? तो रोक राज्यसभा को कभी भंग नहीं किया जा सकता। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा।
आगे बढ़ते हैं। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में कहा गया है कि संघ के लिए एक संसद होगी जो राष्ट्रपति और दो सदनों से मिलकर बनी होगी? तो आर्टिकल 79 में ये बताया गया है संसद के बारे में कि संसद एक होगी संघ के लिए जो राष्ट्रपति और दोनों सदनों से मिलकर बनी होगी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, संसद के कितने सत्र होते हैं? संसद के तीन सत्र होते हैं, बजट सत्र, मानसून सत्र और शीतकालीन सत्र। उपयुक्त सभी डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, संसद के दो क्रमिक अधिवेशनों के बीच अधिकतम कितने समय अंतराल की अनुमति हो सकती है? ठीक है, संसद के दो सदनों के बीच दो अधिवेशन जो होते हैं सत्रों के बीच अधिकतम छः माह का समय होना चाहिए। ठीक है, तो ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, स्वतंत्र भारत के संसदीय इतिहास में अब तक कितनी बार संयुक्त बैठक बुलाई गई है? संयुक्त बैठक जो आर्टिकल 108 के तहत बुलाई जाती है वो अब तक कितनी बार बुलाई गई है? तो तीन बार। ठीक है, ध्यान रखिएगा इस प्रश्न को। आगे बढ़ते हैं, भारत की parliament संसद का उद्घाटन कब हुआ था? भारत में जो parliament कब बनी थी? 1927 में। उस समय वायसराय कौन था? लॉर्ड इरविन। ठीक, वायसराय लॉर्ड इरविन थे, उनके कार्यकाल में 1927 में parliament का उद्घाटन किया गया था। अगला प्रश्न देखते हैं, इंपॉर्टेंट है। भारत में संसद जो होते हैं, सांसद एक होते हैं, वो अपने संसदीय क्षेत्र में विकास कार्यों के लिए कितनी राशि खर्च कर सकते हैं जो सांसद होते हैं? ठीक है, तो ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, पाँच करोड़। एक सांसद अपने संसदीय क्षेत्र में पाँच करोड़ रुपए विकास कार्यों के लिए खर्च कर सकता है। ठीक, तो दोस्तों ये थे आज के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।